असलाम अलेकुम डेरीवर्स एकिनन आप सब अच्छे होंगे और आप आप लोगों को प्रिवेस लेक्चर समझ आ गया होगा आज हम लोगों ने स्टार्ट किया एक नए टोपिक गोईंग टू और यूस्टू स्ट्रेक्चर के बारे में सरसे पहले गोईंग टू और यूस्टू स्ट्रेक्चर कौन से स्ट्रेक्चर होते हैं गोईंग टू स्ट्रेक्चर इस यूस्ट फोर नियर फ्यूचर मतलब यह नियर फ्यूचर में इस्तिमाल होने वादा स्ट्रेक्चर है going to is used for near future how for example he is going to write a story अगर अम लोग फर्मुले को देखे तो he is a subject is a helping work going to is a structure going to structure then first form of work article and the last one is object extra example they are going to go to school ग्याम लोग इसेल देखे लोगो याउय they are going to go to school they subject work अगर mão अउय्ड गारर पुओ देखेर काउब प्रेपोजिशन या पे प्रेपोजिशन है तू या आ और तू में डिफरेंस है आ जो है वो अर्टिकल है और तू प्रेपोजिशन है प्रेपोजिशन देन अब्जेक्ट और अगर अम लोग यूस्टू स्टुक्चर को देखे यूस्टू structure is used for fast habitual actions that we are not doing now. मतलब वो action के लिए use होते हैं, जो हम लोग अभी ना कर रहे हो. मतलब fast में, गुजरा होगा जमाने में. या कर भी सिर्फ first form use होगा. Like, he used to drink milk. अगर हम लोग इसका formula निकाले, he is a subject. लोगाँ लोगाँ, वोगाँ आसमी करूछे हो मोगाँ निकाले, koha छूपाँ रहे होगा. या कर लोगाँ, ऑज़ा होगा, अभीस जा ना चुछाँ क Southwest phonol आकin देक बँजां़. लोग पूगाँ होगा या चन्या, अभीस लिए होंशने ठीच के लोगाए. I is a subject, use to is a structure, treat is the first form of word, the, the is a article, and the patient is a object, article कुं कुं से थे, A and the, these are our articles, So, या तक ता आज का topic, I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा, मिलते हैं एक next video में next topic के साथ, तब तक के लिए, Allah आफिस